जैसे मैंने बता है जिनको इस तरह की असाद्य विमारियां है गिलो एक अध्भूत प्रयोग है आईरवेत में हम लोगों ने वेक्टियल और वाइरल डीजिस के लिए भी और इस तरह की इनफेक्शन वाले डीजिस के लिए भी बहुत सारे जड़ी बूटियों के उपर की जा सकती है उन्हें में जो हमने पाया मैं आपको बैताना चाहता हूं जैसे गिलोए गिलोए को हम लोगों ने सबसे अध्भूत पाया टिनस फोरी का टिनस फोरा काडिफोलिया उसका वानस्पतिक नाम है और हम गुडूची बोलते हैं उसको अम्रित बल्ली बोलते हैं गुर्जो बोलते हैं अलग-अलग भाशाओं में अम्रित बल्ली के नाम से ज्यादा भाशाओं में उसका नाम है तो वह इतना अध्भूत है कि यदि आपको टीवी की बिमारी है चाहें कैंसर की है चाहें आपको डाइबेटेज हैं चाहें कोई इनफेक्शन है या आपको यह ऐसा है कि पता ही नहीं है कि क्या बीमारी है घर शेरी में टूटन रहती है दद रहता है बुखार सा बना रहता है आप उसको उबाल करके तो गिलोए काढ़ा आराम से आप पंसारी के हां भी मिल जाएगा पतंजली के स्टोर में भी मिल जाएगा और गिलोए घंबटी बनी हुई यह दि मैं अश्रदी की बात करूं तो गिलोए घंबटी हमारी बनी हुई आती है उसको आप दोदोगोली सुभर शाम सेबन कर लेजिए यह एक अदभूत है निरापद है सबसे बड़ी बात है कि वह टॉक्सिक नहीं है किसी भी तरह से उससे हानी नहीं है बिल गिलोए घंबटी के लिए मैं आपको बताना चाहता हूं जैसे सीजन चेंज हो रहा है या मौसम परिवर्तन के समय किसी भी तरह की इंफेक्शन ओगर होनी की संभावना रहती है तो वहां भी गिलोए घंबटी से हम रोक सकते हैं तो एक गोली घंबटी और एक गोली तुल से घंबटी कि अब सुबह शाम ले लेते हैं तो अधिकांस तहारोगों से जैसे अभी पॉलूशन की बहुत भानक स्थीती हो रही है मैं आज ही देख रहा था कि दिल्ली में इतना NCR में भानक स्थीती है हम क्या करें मास्क लगा करके कितना रह सकते हैं या हम दिल्ली से ब दो गोली गिलोई घंबटी और एक गोली तूलसी घंबटी जरूर से बन करें आप सुबह शाम कोई भी विमारी नहीं है तो भी आप सुबह तीन गोली साम को तीन गोली जरूर ले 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 और पेट आधी ठीक नहीं है तो मेरा निवेदन है ऐलोवेरा जूस आवला जूस और गोधन अर्ख नहीं तो एलवेरा और आवला लगबग आप 20-20 ml उसमें मिला करके जरूर सुभा एक बार तो आप अवस्य सेवन करिये इतना मेरा निवेदन है